जी हाँ दोस्तों, अब काम के हिसाब से तय होगा न्यूनतम वेतन। साथियों बता दें आप लोगों को आज के दैनिक जागरण न्यूज़पेपर से अपडेट ली गई है भाई अब काम के हिसाब से न्यूनतम वेतन दोस्तों निश्चित किया जाएगा सरकार के द्वारा। बता दें साथियों ये भी साथ में कि अब सरकार नए जो लेबर कोड लेकर आने वाली है उसमें यहाँ पर दोस्तों एक जो सबसे अच्छा प्रावधान इसमें बताया गया वो है एक निश्चित अवधि के लिए काम करने वालों को भी स्थायी कर्मचारी की तरह सुविधाएं दी जाएंगी। तो साथियों यहाँ पर नए लेबर कोड की तैयारी में है सरकार, भारत सरकार दोस्तों। तो अब यहाँ पर क्या कुछ इसमें नया बदलाव होने जा रहा है, आइए इसके बारे में क्या कुछ बताया गया है जान लेते हैं। तो सबसे पहला जो पॉइंट था दोस्तों वो हमने आप लोगों को बताया कि एक निश्चित अवधि के लिए काम करने वालों को भी स्थायी कर्मचारी की तरह सुविधाएं दी जाएंगी, ऐसा यहाँ पर बताया गया है। इसमें अगर बात करें तो दोस्तों विस्तार से देख लीजिए, यहाँ पर लेबर कोड के लागू होने का इंतजार खत्म होने जा रहा है। पिछले पाँच वर्षों से इसकी तैयारी चल रही है। नई सरकार के गठन के तीन माह के भीतर ही लेबर कोड लागू किया जा सकता है। इसमें काम की परिस्थितियां, भौगोलिक स्थिति और कुशलता की ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए न्यूनतम वेतन तय होंगे। जी हाँ दोस्तों, इन सभी चीज़ों को देखते हुए न्यूनतम वेतन निर्धारित किए जाएंगे। महिला देर रात तक औद्योगिक इकाइयों में काम कर सकेंगी। लेबर कोड से जुड़े सभी चार पार्ट हैं, जो चार भाग बताए गए हैं लेबर कोड के, अलग-अलग लागू नहीं किए जाएंगे, बल्कि सभी को एक साथ जो है लागू करने की तैयारी है। इन दिनों श्रम व रोजगार मंत्रालय में इस पर लगातार काम भी चल रहा है। लेबर कोड के चार पार्ट जिसमें यहाँ पर बताया गया है साथियों, जिसमें वेतन संबंधी है, औद्योगिक संबंधित है, सामाजिक सुरक्षा है, ठीक है, हेल्थ और जो वर्किंग कंडीशन है यानी कि व्यावसायिक और सुरक्षा एवं कार्य परिस्थिति कोड शामिल है। तो इस तरह के यानी कि उसका सारी की सारी चीज़ों का ध्यान रखा जाएगा, यहाँ पर इस तरह से बताया गया है। मंत्रालय के उच्च पदस्थ सूत्रों के अनुसार सभी पार्ट के उन प्रमुख प्रस्तावों को लागू किया जाएगा जिसके तहत नौकरी करने वाले और नौकरी देने वाले दोनों को फायदा हो। तो यहाँ पर जो भारत सरकार है दोस्तों, आने वाले समय में जो लेबर कोड लागू करने जा रही है, चार इसमें मुख्य भाग जो बताए गए हैं। इसमें और कई प्रावधान भी हैं, हालांकि बहुत सारे कर्मचारी संगठन जो आवाज़ भी उठा रहे हैं, कुछ ऐसे पॉइंट भी हैं जिससे कर्मचारी नाराज़ भी हैं, लेकिन यहाँ पर जो अच्छे पॉइंट हैं वो सारे के सारे बताए गए हैं। अगर बात करें तो यहाँ पर इसमें ग्रेच्युटी भी शामिल हो सकती है। पाँच साल से कम अवधि तक काम करने पर भी ग्रेच्युटी सुविधा का लाभ मिलेगा। असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों की सामाजिक सुरक्षा के लिए फंड की व्यवस्था की जाएगी। मात्र जो मातृत्व अवकाश होता है उसकी सुविधा के साथ नर्सिंग सुविधा, ऑफिस में क्रैच सुविधा भी मुहैया करानी होगी। नियुक्ता है जो नियोक्ता यानी कि जो नौकरी देने वाला है अपने काम की जरूरत के अनुसार छोटी अवधि के लिए कर्मचारियों को नियुक्त कर सकेंगे। हड़ताल पर जाने से चौदह दिन पहले नोटिस देना होगा। नियमों का उल्लंघन करने पर अलग अलग घर जाने की व्यवस्था भी होगी। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं भाई जो नए लेबर कोड लागू करने की तैयारी में है सरकार, जिसमें कुछ अच्छी बातें भी हैं, कुछ यानी कि प्लस पॉइंट और नेगेटिव पॉइंट हमेशा होते हैं, दोनों तरह से आप लोग इसको देख सकते हैं। लेकिन कुछ जो अच्छे पॉइंट है जैसा कि हमने बताया है वो तो यहाँ पर बताया गया है। तो दोस्तों आपका अपने क्या विचार है कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। फिलहाल जो कर्मचारी साथी हैं उनके भी इसके बारे में ज़रूर पता होगा भाई सरकार कोशिश लगातार जो है नए लेबर कोड लाने में जो है एक तरह से प्रयासरत है। बहुत जल्द ये नई सरकार जो भी आएगी उसको लागू करने के लिए यहाँ पर बोला जा रहा है भी अगर नई सरकार आती है तो जल्द इस पर जो है कार्रवाई की जा सकती है। तो दोस्तों अपडेट थी फिलहाल के लिए। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.